चलो यार, साइकिल का बहुत सारा स्पेयर पार्ट्स आज हमको लाना है तो ले करके आते हैं यार। तो पैसा से चेक किए कि नहीं, पैसा होना चाहिए पॉकेट में यार। चलो देखते हैं पहले पैसा है कि नहीं। अरे हाँ यार पैसा तो है, स्लिप लाना भूल गए। अरे यार फिर अभी जो है रिटर्निंग जाना पड़ेगा यहाँ से। चलो घुमाते हैं साइकिल को। अरे यार ये तो आप भी है, अरे यार हम तो भूल ही गए, हमारे साइकिल में तो गियर लगा हुआ, आराम से हम आपको चढ़ा लेंगे।
अरे कहना क्या चाहते हो?
चलो यार गियर लगाने का यही एक फ़ायदा होता है, इजीली आप में चढ़ गए। अब चलो फटाफट स्लिप ले करके आते हैं, फिर चलते हैं साइकिल शॉप में स्पेयर पार्ट्स ले करके आते हैं। सो गाइस, क्या आप Normal Cycle Me Gear फिट करना चाहते हैं 6 Speed gear? जैसा कि देख पा रहे हैं हमारा साइकिल में 6 Speed gear लगा हुआ है। तो 6 Speed gear लगाने का फ़ायदा क्या है, इसका नुकसान क्या है, ऐसे तो हम इस पर ऑलरेडी डेडिकेट वीडियो बना चुके हैं कि 6 Speed gear किस तरह से आप अपना साइकिल में इंस्टॉल कर सकते हैं, फिट कर सकते हैं। लेकिन वो वीडियो में हमारे डियर सब्सक्राइबर ने कमेंट किए हैं कि RAJU ji 6 Speed gear अगर हम लोग अपना साइकिल में फिट करते हैं तो कोई डिसएडवांटेज है क्या? तो बताना चाहेंगे अगर आप अपना साइकिल में 6 Speed gear फिट कर लेते हैं तो इससे क्या होगा कि पहला चीज़ आता है कि साइकिल आपका स्मूथ हो जाएगा और हर एक जगह में आप साइकिल को चला सकते हैं गियर का वजह से, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा, परेशानी नहीं होगा। लेकिन इसका खराबी क्या है, इसका नुकसान क्या है, जैसा कि आप गियर साइकिल में देख पा रहे हैं तो इसका खराबी अगर हम बताएंगे तो इसका खराबी बोल के ऐसा कुछ भी नहीं है गाइस। अगर आप अपना साइकिल में 6 Speed gear लगा लेते हैं तो बहुत ही बेटर काम करेगा और साइकिल आपको बहुत ही ज़्यादा स्मूथ और फाइन रहेगा और बड़ा से बड़ा आप ऑफ आसानी से साइकिल को चला सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। अगर आप देसी साइकिल में 6 Speed gear install करवाते हैं या फिर खुद से करना चाहते हैं तो बताना चाहेंगे हम ऑलरेडी डेडिकेट वीडियो बना चुके हैं। बीच में वीडियो को रोकने के लिए माफ़ी चाहेंगे, हम आप लोग का हर एक कमेंट को पढ़ते हैं, कुछ कुछ कमेंट का रिप्लाई भी दे पाते हैं, कुछ कुछ कमेंट का नहीं दे पाते, उसके लिए हम माफ़ी चाहेंगे आप लोग से, क्योंकि गाइस बहुत सारा ऐसा हमारा काम भी रहता है और कमेंट का हम जो देखते हैं तो उस पर हम डायरेक्टली वीडियो बना देते हैं। जैसा कि ये वीडियो हम बना दिए आप लोग का कमेंट का आधार पर ही ये वीडियो था, तो जैसा कि हम आप लोग को अच्छे से दिखा दिए और बता दिए, तो आप लोग से हम रिक्वेस्ट करेंगे अगर आप ये वीडियो को देख रहे हैं तो प्लीज़ वीडियो को पूरा कंप्लीट देखिएगा, तभी आप अच्छे से हर एक चीज़ समझेंगे और जानेंगे। हम ऑलरेडी डेडिकेट वीडियो बना चुके हैं, वो वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। या फिर अगर आप कोई मैकेनिक से फिट करवाना चाहते हैं 6 Speed gear अपना साइकिल में, इस तरह का अगर आपके पास देसी साइकिल है तो बताना चाहेंगे ये जो सेटिंग होता है गाइस चेन अलाइनमेंट का, यहाँ से लेकर के यहाँ तक ये सेटिंग का अलाइनमेंट एकदम प्रॉपरली होना चाहिए, तभी आपका गियर सही से वर्क करेगा, सही से काम करेगा। नहीं तो क्या होगा कि अलाइनमेंट जरा सा भी डिस्टेंसिंग का प्रॉब्लम आएगा तो चेन उतरने का प्रॉब्लम आएगा। सामने से क्या होगा कि इस तरह से चेन आपका उतर जाएगा, ठीक है, जैसा कि आप देख रहे हैं। तो चेन उतर जाएगा तो बहुत ज़्यादा परेशान रहेंगे, फिर बाद में आपको क्या करना पड़ेगा, गियर हटवाना पड़ेगा। फिर नॉर्मल जिस तरह से साइकिल आपका था उसी तरह से रखना पड़ेगा। तो यही एक इसका खराबी है। तो ये सेटिंग को अगर आप सही से प्रॉपरली मिला लेते हैं, जैसा कि देख पा रहे हैं हम साइकिल में गियर तो फिट किए हैं, ये देखिए हम जो है बैक साइड रोटेट कर रहे हैं पैडलिंग, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, ये देखिए। और आगे साइड भी रोटेट कर रहे हैं तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, जैसा कि देख पा रहे हैं। ये देखिए चेन उतरने का प्रॉब्लम जरा सा भी नहीं आ रहा। और ये देखिए आपका एक नंबर पे है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ठीक है, फर्स्ट व्हील में है आपका। अगर आप अपना साइकिल में गियर फिट करना चाहते हैं तो ईजिली फिट कर सकते हैं या फिर मैकेनिक से करवा सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, सिर्फ सेटिंग का सही से आपको ध्यान देना है। उसके बाद बताना चाहेंगे, अगर आप देसी साइकिल में इस तरह का गियर फिट कर रहे हैं या फिर करवा रहे हैं मैकेनिक से, तो यहाँ का जो आप ये रोटर जो देख रहे हैं 6 स्पीड रोटर, तो यहाँ पर ये थोड़ा सा आपको प्रॉब्लम करेगा, थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं है। देखिए जैसे हम ब्रेक को प्रेस कर रहे हैं ज़्यादा जोर से, तो यहाँ पर थोड़ा सा टच हो रहा, कोई दिक्कत नहीं। और यहाँ पर जो ग्रिप है पकड़ने का, तो देखिए हम आप लोग को दिखा देते हैं, ग्रिप जो है थोड़ा सा बन रहा है पकड़ने का, ज़्यादा नहीं यहाँ पर ग्रिप बन रहा है। तो ये एक प्रॉब्लम होता है आपका देसी साइकिल में। लेकिन गाइस अगर आप यही 6 speed gear MTB Ranger cycle में अगर आप फिट करवाते हैं या फिर कर लेते हैं, फिर कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा यहाँ का आपका हैंडल का, क्योंकि एमटीबी जो रेंजर साइकिल होता है उसका जो हैंडल होता है बटरफ्लाई मॉडल का हैंडल होता है, इसकी वजह से उसमें ये प्रॉब्लम नहीं आता। और अधिकतर आप रेंजर साइकिल में ही 21 स्पीड गियर हो या फिर 6 स्पीड हो गियर देखे होंगे और देखते हुए आ रहे हैं। तो अगर आप इस तरह का साइकिल में फिट कर सकते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, थोड़ा सा आपको ग्रिप मिलेगा। हालांकि इसमें भी आप पकड़ सकते हैं, यहाँ पर आपको जो है शिफ्टर को पकड़ना है, जैसा कि देख पा रहे हैं रोटेट वाले शिफ्टर को पकड़ना है और इस तरह से आपका ग्रिप पूरा बन जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, आप आसानी से साइकिलिंग कर सकते हैं। लेकिन गाइस यहाँ का सेटिंग सही होना चाहिए। लास्ट और आखिर में हम आप लोग को यही चीज़ बोलेंगे, सेटिंग एकदम प्रॉपरली होना चाहिए। कोई भी मैकेनिक अगर फिट कर रहा हो तो यहाँ का सेटिंग अगर सही रहेगा तो फिर चैन उतरने का कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। और इसका हम एक चीज़ बता दे रहे हैं, कोई भी डिसएडवांटेज का प्रॉब्लम नहीं आएगा, यानी कोई भी खराबी नहीं होगा। इजीली आप इसको वर्क में ले सकते हैं, साइकिलिंग करने के लिए कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। 6 speed gear, I hope guys हम आप लोग को अच्छे से दिखा दिए, बता दिए कि 6 स्पीड गियर लगाने का फ़ायदा क्या है, नुकसान क्या है। तो नुकसान जैसा कि हम आप लोग को अच्छे से बता दिए और फ़ायदा भी हम आप लोग को अच्छे से बता दिए। सिर्फ जो आ जाता है सही से सेटिंग, बाकी अदरवाइज कुछ भी नहीं है। सेटिंग अगर सही से होता है तो कोई भी चीज़ अच्छा दिन तक चलता है और अच्छा दिन तक रहता है। बाकी रहा मेंटेनेंस का बात, तो मेंटेनेंस का कुछ भी नहीं है, आपको सिर्फ time to time oiling maintenance का ध्यान देना है और टाइम टू टाइम एक बार आपको रीचेकअप पर ध्यान देना है, मैकेनिक से जा करके चेक करवा लेना है कि हमारा गियर जो है कोई प्रॉब्लम तो नहीं हुआ। वीक में एक बार सिर्फ जाना है मैकेनिक के पास बस। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट नॉलेजेबल वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखें। जय हिंद, जय भारत। और एक चीज़ गाइस, इसके बावजूद भी अगर कोई भी ऐसा आपको डाउट लग रहा है कि गियर 6 स्पीड फिट करे या साइकिल में ना करे, आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर पूछ सकते हैं।